दोस्तों आज हम बात करने बाले हैं अंतरिक्ष की खोज की तो जुबा पे सबसे पहला नाम अमरिकी स्पेस एजेंसी नाशा का आता है उसके बाद यूरोपी और रूशी अंतरिक्ष मिशन भी दुनिया भर में काफी चर्चित हैं लेकिन इसी बीच हाली के कुछ सालों में स्पेस एक्स्प्लोरेशन में भारत के इश्रो का नाम भी उभर कर सामने आया है इतना ही नहीं पिछले कुछ सालों में भारत ने स्पेस अजेंसी में कुछ ऐसे रिकॉर्ड कायम किये हैं जिनने देखकर पूरी दुनिया हैरान है इसका एक बहुत बड़ा एक्जामपल है जो साबित कर देगा कि भारत के इश्रो मिशन ने नासा को भी पीछे छोड़ दिया है क्योंकि जहां नासा और बाकी देश मंगल यान मिशन में नाकाम्याब रहे वही भारत देश ने पहले ही प्रयास में मंगल यान मिशन में सफलता प्राप्त की ये भारत के लिए सबसे बड़ी उपलब्दी थी अब हम आपको बदाएंगे भविश में आने वाले इश्रो के पांचो मिशन के बारे में और यदि अगर भारत ने पहले ही प्रयास में इन पांचो मिशन में सफलता प्राप्त कर ली तो भारत नासा हो या एउरोपियन स्पेस अजेंसी हो या रश्यन स्पेस अजेंसी हो स इसमें GSLV Mark II rocket का इस्तिमाल करके चांड पर एक orbital और एक land rover model को भेजेंगे। दोस्तों इश्रो का दूसरा mission है आदित mission जो कि सन mission के नाम से भी जाना जाता है। इसमें हम 400 किलो का आदित 1 pro को सन के कक्षा में भेजेंगे और सन का जो solar corona है वो इस pro का अध्यन करेगा। इश्रो का तीसरा mission है अवतार mission जरहसल अवतार एक space Saturn का नाम है ये horizontally take off करता है इसे हम बार बार पर प्रियोग कर सकते हैं और अन्मान लगाया जा रहा है कि 2025 में इसका इस्तमाल करके हम किसी भारते को space पर भेजेंगे। इसकी टेस्टिंग 2017 में भी की गई थी इश्रो का चोथा mission है निशार mission निशार का मतलब होता है नाशा इश्रो अपार्चर radar mission यानि कि नाशा और इश्रो दोनों मिलकर radar emerging satellite बना रहे हैं ये भारत की पहली dual band radar satellite के नाम से जानी जाएगी इश्रो का पाँचमा और आखरी mission है Venus orbital mission Venus orbital mission में हम एक orbital को Venus का वातवरन जानने के लिए भेजेंगे ये mission 2020 तक launch हो जाएगा और माना जादा है कि अगर भारत ने इसमें पहले ही प्रयास में सफलता प्राप्त कर ली तो भारत में पहली space agency होगी thank you if you like our video then like share subscribe our channel and don't forget to press the bell icon